से लेकाटि, आज के वीडियो में हम अमने डिस्कस करने वाले हैं सर्वर कोर के बारे में Um अजतुन अज़िए हमने अज़ों सकतिे हो गांगर doesn't 約कार क्यारी में वोक prediscus confess करना है और तो उसके बाद जो मारा नेक्स टॉपिक अम डिक्सस कर रहे सर्वर कोर के बारे में तो गाईस अगर मैं Windows operating system के बात करूं server operating system की तो इसमें दो तरह के आपके operating system है एक app का CLI based operating system CLI based operating system and another is GUI based operating system तो हमने last time जो डिस्कुस किया था जो हमने installation देखा था वह हमने GUI के बारे में देखा था लेकिन आज हम देखेंगे कि किस तरीके से हम एक server core operating system को अपने production में इंस्ट्रॉल कर सकते हैं और server core का सबसे बड़े फायदा ही है गाईस कि इसके लिए एक minimum hardware के requirement होती है और server core जो आपका introduce हुआ था जो आपका बेनिफिट इसका यही है कि इसको आप एक बहुत ही कम hardware resources के साथ आप इसको use कर सकते हो लेकिन यहां पर आपको कोई GUI नहीं मिलेगा आपको किसी भी तरह का graphics नहीं मिलेगा सारा का सारा जो बेस होगा गाईस वो command line के थुरू यानि आपका पूरे करना होगा लेकिन हम किसी दूसरे server से किसी अनदर server से हम उसका remote access लेके उस पर हम minimum GUI का access लेकर हम काम कर सकते हैं डिसकस करेंगे अगे इन future में किस तरीक सा server को manage ही रहता है तो आने वाले अभी कुछ वीडियो आपी server core के बारे में रहेगा जिसके अनदर server core को installation देखेंगे उसके बाद फिर कैसे हम इसको पर रोल इंस्टॉल करते हैं कैसे इस सारी चीज़ा इस सीरीज में रहेंगी ठीक है तो server core को इंस्टॉलेशन आज हम देखेंगे आज को जो टॉपिक है गाईस हूँ है server core installation तो installation के लिए guys मैं आपको लेकर चलता हूँ अपने VMware के पास तो यह VMware का आपका application है तो सबसे पहले हम इसके उपर एक virtual machine create करेंगे तो इसके लिए file पर जाएं और यहां पर आपको create करना है new virtual machine के उपर ठीक है new virtual machine पर जाने के बाद आपको यहां से next करना है और यहां से जो guys आपको भी choose करना है यह करना है आपको यह करना आपको I will install operating system letter ठीक है अभी आपको यह करना है चाहे तो आप directly images को देखे आप कर सकते हैं लेकिन कई बार शू आ जाता है तो जो हम operating system में वाद में हम लोग जो इसका iOS image है जो इसका operating system का जो image है iOS operating system उसको बाद में select करेंगे लेकिन अभी हमें क्या करना है I will install the operating system letter ठीक है इस पर click करना है आपको और उसके बाद आपको यहां से next पर click करना है नेक्स पर click करने के बाद यहां पर आपका operating system Microsoft का है और यहां पर बाइडिवर्ड अभी आप देख सकते हैं Windows server 2016 है बाकि अगर अधर कोई operating system अगर यहां पर select होता है तो आपको यहां पर Microsoft और यहां से server 2016 को select करना है next पर click करना है उसके बाद आपको अपने machine का नाम देना है कि किस machine आपको वर्चूल मशिन का जो नाम है वो क्या होना चाहिए तो मैं यहां पर दे देता हूँ server server core और यह machine आपको कहां पर install करनी है तो गाइस इसके लिए मैं क्या करूँगा कि मैं यहां पर browse करूँगा और मेरे यहां पर ड्राइव है आई ड्राइव कि मैं सेकेंड थोड़ा सा नीचे आते हैं आई ड्राइव पर जाएंगे और यहां पर मैं एक folder करूँगा यहां पर लिखूँगा मैं server core तो इसको एंटर करेंगे और यहां so okay करेंगे तो मेरा जो पाथ है वाइड ड्राइव में एक server core का folder बनाया और यहीं पर करना चाता हूं तो यहां से next करेंगे यहां पर यहां पर विंडोज के लिए जो hardware requirement हार्डिस की requirement है वो आपको यहां पर देना है तो by default यह भी 60 GB का ले रहा है आप 60 GB के साथ जा सकते हो बट मैं यहां पर क्या करता हूं मैं 100 GB यहां पर दे रहता हूं ठीक है यहां पर करना आपको single virtual hard disk as a single file जो आपकी hard disk होगी single file में store होगी अगर आप इसके साथ जाते हो तो आपके पास जो hard disk तो बनेगा लिए फाइल जो होंगी वो multiple जगे में store करेगा तो हम क्या करेंगे सिंगल location पर मैं इसको करना चाहते हैं इसलिए मनें यहां पर क्या किया कि store virtual disk as a single file इसको single file में store करेगा ठीक है 100 GB का मैं space दे दिया है next करेंगे और यह आपका एक overview आगे कि आपने क्या क्या नाम दिया है virtual machine का कहां पर इंस्टॉल कर रहे हो विंडोस का कौन सा यह वर्जन है आपका और इसमें कितने जीवी आपने हाड़ डिस दिया है memory क्या है अगर आप चाहते हो कि मैंस करने को चेंजिस करना चाहता हूं तो आप यहां पर अपने रैम बढ़ा सकते हैं तो मैं यहां पर सर्वर कोर के लिए आपको गाईस वन ज यहां पर एक चीज और गाईस आपको जो network adapter है by default यहां पर नैट है ज़िए अगर आपको vmware के बारे में अगर आपको आईडिया नहीं है तो प्लीजा मुझे कमेंट किजिए कि मुझे vmware के ओपर भी अगर आपको वीडियो चाहिए तो वीडियो चाहिए तो वीमवेर ए तो तो अब हम यहां पर क्या करेंगे जो अप्रेटिंग सिस्ट करेंगे नैट Yanari करें दऊसकते हो लेकिन से यहां पर जो चूजस करूँगा गाई वह करूँगा ब्रीज अडेप्टर डिट रेडेप्टर का मतलब है कि जो मेरे फिजिकल adapter जो है मेरा physical adapter उसके साथ वो connect हो जाएगा और वहां से आपको क्या मिल जाएगा आपको IP मिल जाएगा means जो आपका internet है आपके घर पे जो wifi internet connection लगा हुआ है और जो आपका physical machine है उस physical machine के साथ ये connect हो जाएगा तो अभी के लिए सिर्फ आप क्या कीजिए इसको bridge पे क्लिक कीजिए ठीक है इससे क्या हुआ कि जो आपका wifi router है उससे वाई पी उठा लेगा और आपको internet connectivity आपको इस machine के साथ मिल जाएगा ठीक है तो आप यहाँ पे फिलाल bridge कर दीजिए ठीक है और उसके बाद आपको यहां से just आपको close करना है ठीक है और यहां से finish करना है और next जो है आप यहां पे देख सकते हैं कि यहां पे बाकी को delete कर देता हूं यहां से so आप देख सकते हैं कि यहां पे server को उरका जो machine वो ready हो चुका है बट अभी यहां पे मैंने iOS को select नहीं किया है तो अभी हमें यहां पे क्या करना होगा iOS को select करना होगा तो iOS को select करने के लिए आपको यहां से cd and dvd पर जाना है and click on it आप single click करेंगे यह आपका open हो जाएगा यहां से choose iOS image पर जाएगे और यहां पर जहां पर भी आपका iOS पढ़ा हुआ है जैसे मेरे यहां पर पढ़ा हुआ है यहां पर यहां पर आपका server 16 image इसको click करेंगे open कर देंगे that's it nothing else और यहां से आपको okay okay करने के बाद आप इस machine को करना है start start करेंगे अब यहां से और यहां पर इस्टॉलेशन जो है आप देख सकते हैं start हो चुकी है कि सो जब तक next screen आती है तब तक कि हम वीडियो को पॉस्ट करते हैं कि नाओ आप यहां पर देख सकते विंडोस 2016 का जो है डैश्वड ओपन आ चुका है यहां पर आपको आपको ऐसे करना next इंस्टॉल नाओ अब यहां पर आपके पास option आएगा कि जो आपका विंडोस ऑपरेटिंग सिस्टम को जिवाई बेस्ट इंस्टॉल करना है यहां पर अब ही हमारे पास यह देखिए यहां पर जो servers 116 के पास जो standard आ रहे हैं गाईस वो आ रहे हैं मेरे पास यह जो आपका पहलो जो option है यह आपका विंडोस 2016 स्टैंडर एडिशन ठीक है और यहां पर अगर मैं इस वाले option के साथ अगर क्लिक करता हूं फर्स्ट वाले के साथ तो गाईस यह standard version का कोई इस्टॉल होगा कोई का मतलब अगर कोई कहूं करना अधस आपको CLI बेस ओपरेटिक सिटम को इस्टॉल करना है तो आपको फ्र्स्ट यॉल स्ट्रॉल करना है और अगर और एक है guys आपका data center edition data center edition तो guys दो edition है दोनों में ही आपको क्या मिल जाएगा CLI and GUI दोनों में ही तो आप data center के साथ भी जा सकते हैं standard के साथ इन दोनों में क्या differences है guys इसके बारे में हम आगे वाले वीडियो में बात करेंगे कि दोनों में क्या differences है standard edition के अंदर data center के अंदर ठीक है तो अभी के लिए हम लोग जैसे कि हमारा वीडियो server core के ओपर है तो guys हमें server core के लिए data center के साथ भी जा सकते हैं और हम standard के साथ भी जा सकते हैं तो अभी फिलाल के लिए मैं standard use करूँगा ठीक है जिसके लिए आपको minimum hardware के requirements से आपका काम चल जाएगा तो मैंने हैं standard edition चूज किया है नीचे वाला desktop edition है ध्यान दे कि अगर आप इसको चूज करते हैं तो आपका ग्राफिक जीवाई-based operating system install होगा अगर आप first वाला क्लिक करते हैं standard का ये CLI-based operating system होगा ठीक है तो यहां से हम करना है इसको next first पर जाएंगे next के पर क्लिक करेंगे और next के पर क्लिक करने के बाद license को accept करेंगे next करेंगे custom installation पर जाएंगे new I think windows की installation आप सब लोग को आता होगा just मैंने यहां पर आपको server core को selection करना बताएगे server को कैसे हम नों install करेंगे आप कोई additional कुछ चीज़ आपको नहीं करने की ज़रू होता है यहां पर just that's it अब यह जो है मेरी windows core की installation शूरू हो चुकी है जैसी यह complete होता है फिर हम वापिस आते हैं और इसका user interface देखते हैं किस तरीके का user जो server core का होता है वो देखते हैं लोग तो तब तक के लिए वीडियो को पॉस्ट कर देता हूं जो विंडोस server core की installation को complete हो चुकी है installation के बाद guys मेरे एक बाद server restart हो और restart होने के बाद यह screen आपको आएगा ठीक है और यह है आपका server core का जो main first screen after installation तो installation के बाद आभी यहां पे पास्वर्ड आपको first time जो चेंज करना पड़ेगा तो यह screen आपके पास आएका मैं screen को full करता हो अधेक्मेंट दीजेगा guys so यहां पर आपको करना है यहां पर जासे का देख सकते हैं उपर user का name are administrator और यहां पर the user password must the chain before the login तो आपको यह से okay करना है आपको password देना है तो मैं यहां पर देता हम password जो तो भी मुझे रखना है और यहां पे tap दबा के आपको नीचे आना है यहां पे एंटर नहीं मारना है गाई आपको new password देने के बाद confirm password के लिए आप टेब एंटर किया है और same password आपको confirm करना है और यहां से आपको एंटर और फिर एंटर और नाओ server सब्सक्राइब करना है तो अगर मुझे इसको कन्फिगर करना है इसको मैनेज करना है तो कैसे करना होगा यह सारी चीज़ आप इस सीरीज में रहेंगे आने वले टाइम में नेक्स वीडियो में इसके क्रमान देना चीज़ कि इसको क्मानद करना है करना है तो को क्या करना होता है कि अ management tool को use करके आपको just enter करना है और आपके पास इस तरह का platform आएगा और यहां पर आपको just क्या करना है जैसे मुझे computer का name change करना है I want to change my computer name तो यहां पर computer name को change करने के लिए number two press करना है आपको यहां से number two press करेंगे और enter करेंगे उसके बाद enter the new name of your computer computer तो मैं यहां पर दे देता हूं server core और enter करेंगे और यहां से yes करेंगे और आपका server रिस्टार्ट होगा और आपका system को जो नाम है वो आपका change हो जाएगा तो guys अगर आपको commands नहीं भी आता है तो भी आप इसको manage कर सकते हो लेकिन हम को हम इसको जो है to the scratch सिखेंगे किस तरीके सा server core को manage करेंगे जितने भी हमें server के पर जो रोल्स इंस्टॉल करने हैं उस सारा का सारा guys हम लोग command के थ्रू करेंगे तो कैसे करना भी यहां पर देख सकते कि कि कितना fast यह restart होके भी कम आ चुका है मेरा ठीक है तो यहां पर सर्वर को का benefit यह कि guys यह बहुत fast है और यहां पर किसी भी तरह कि अगर आप minimum 512 MB RAM के साथ है उसको easily चला सकते हो तो बहुत ही light bit operating system है ठीक है सो और सबसे बड़ी है कि secure भी है secure इसलिए कि हर को इसको यूज नहीं कर सकता अगर किसी को कर से कमांड के ना हो तो वो इसको यूज नहीं कर सकता तो सबसे बड़ा benefit इसका यह भी है कि security base भी आपका अच्छा खासा है इसका तो यहां से आप control and delete करेंगे ठीक है यहां पर इसका size थोड़ा सा increase कर देता हूं फॉंड का तक यहां पर आपको मैं अगर मैं host name करूंगा host name so you can see the name of the server server code तो यहां करते हैं मैं इसका नाम फिर से to the select option तो यह सारे select domain में group में change करना है domain में add करना है तो आप first option के से जाएंगे अगर आपको local administrator account करना तो थी नमबर यूज़ करेंगे तो यह सारे इसीज़ हम लोग देखेंगे आने वोले time में no problem तो अगर मुझे restart करना तो I will press 13 number तो यह system होगे अब नाओ मैं वापिस से CLI पर आ गया फिर से मैं अगर एस config प्रेस करता हूं और नाओ मैं वापिस से configuration management पर आ ठीक है तो यहां पर मैं वापिस से आपको अपना hostname चेंग करके रिखाता हूं तो सबसे पहले मैं काम करता हूं वापिस से exit करता हूं और मैं यहां यहां पर होस्त नेम एंटर करता हूं आप दिख सकते हैं पर सर्वर कोर आ रहा है तो मैं का नाम वापिस से चेंग करता हूं और मैं काम करता हूं स्कॉल्ट प्रेस करने के बाद नमबर 2 प्रेस करेंगे क्योंकि मुझे कम्पिटर का नेम चेंज करना है यहां पे नेम तो यहां पर कंपिटर का नेम जो आपको टप करना कुछ भी अब दिशकते हो जैसे मैंने दे दिया एस नाम देने हैं एस को और हैफन डिसी dc1 मैंने यह नाम देना है sco dc1 hyphen dc1 just press enter यह आप से restart के लिए पूछेगा click on yes अब आप देखेंगे कितनी जल्दी जो है यह quick restart होके आपके screen भी आ जाएगा तो give me a second अब आप देख सकते हैं कि बहुत ही fast operating system है यह बहुत minimum hardware के साथ आप इसको तो RAM मैंने यहां पर configure किया हुआ है इसको मैं सिर्फ और सिर्फ 1GB RAM दिया हुआ यहां आप साइज 1GB तो 1GB के साथ बहुत है प्राक्टिक्स जो है और हम से कर सकते हो तो सबसे पहले control और डिलीट कर देंगे यहां से what is the password of your system it is after the password I will put host name and press enter now server core s-core-dc01 तो गाइस यह एक छोटा सा introduction था installation कैसे हमें server core को install करना है तो वह हमने देखा आज के वीडियो में और हमने कैसे configuration management tool को use कर सकते हैं for configuring the windows server core तो नेक्स वीडियो में हम लोग command के थुरू हम सब्सक्राइब को कैसे manage करते हैं इस सारी चीज़े हम लोग देखेंगे तो मिलते हैं अपने नेक्स वीडियो में गाइस अगर वीडियो पसंद आया तो आपकी वीडियो का लाइक ज़रू करें चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रू करें ताकि आने वाले नए वीडियो की नोटिवियो आपको मिल सकें तो गाइस मिलते हैं अपने नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाए और टेक क्यार झालो